जय हिंद दोस्तों। तो अब हम यहाँ पर ODISHA के ramsar sites देखेंगे। ODISHA में कुल मिला के छः ramsar sites प्रेजेंट है। एक है Hirakund reservoir, Satkosia gorge, okay, Tampara lake, Chilka lake, Bhitarkanika national park, उसके बाद भितरकनिका मैंग्रोव, उसके बाद यहाँ पर Ansupa lake. ओके, तो शुरुआत करते हैं हम यहाँ पर Hirakund reservoir से। Hirakund reservoir ये हमारे देश का ही नहीं बल्कि पूरे विश्व का ये लॉन्गेस्ट अर्थन डैम है, इसको ध्यान में रखिएगा। और हमारे देश की आफ्टर इंडिपेंडेंस, ओके, 1947 के बाद ये हमारे देश की one of the first major multipurpose river valley project थी, ओके, आफ्टर इंडिपेंडेंस, इसको भी यहाँ पर ध्यान में रखिएगा। और अगर आपने मेरा ड्रेनेज सिस्टम का लेक्चर किया है तो ये आपको यहाँ पर पता होगा Mahanadi river जब यहाँ से आती है, ओके, तो सॉरी ये तो निकल गया, ओके, तो Mahanadi river जब आती है तो यहाँ पर एब रिवर ऊपर से आके मिलती है Mahanadi river को, एक लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी है एब नाम की रिवर, तो ये छत्तीसगढ़ से आती है, ओके, और ये जब वहाँ पर आके मिलती है यहाँ पर Mahanadi river को, तो वहाँ पर Hirakund reservoir प्रेजेंट है, ओके। तो ये Hirakund reservoir जो है यहाँ पर दो रिवर्स इंपॉर्टेंट है, Mahanadi river and Eb river, okay, दोनों को भी यहाँ पर ध्यान में रखना है। उसके बाद हम देखेंगे Ansupa lake, okay, Ansupa lake भी यहाँ पर Mahanadi river के लेफ्ट बैंक पे यहाँ पर प्रेजेंट है, ओके, तो Mahanadi river को यहाँ पर भी ध्यान में रखना है Ansupa lake के लिए। उसके बाद यहाँ पर ये एक्चुअली एक फ्रेश वाटर ऑक्सबो लेक है, ओके, ये लेफ्ट बैंक के ऊपर है महानदी के, ओके, और ODISHA की ये लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक है, इसको भी यहाँ पर ध्यान में रखना है, ODISHA की ये लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक है। उसके बाद यहाँ पर बहुत अच्छी सीनिक ब्यूटी एंड बायोडाइवर्सिटी के लिए भी ये फेमस है। यहाँ पर जो स्पेसीज दिखाई देती है उसमें आते हैं Indian skimmer, black bellied tern. Indian skimmer and black bellied tern ये एंडेंजर्ड स्पेसीज है, ओके। उसके बाद वागुर है, वागुर भी यहाँ पर एंडेंजर्ड है, लेकिन वागुर ये एक फिश है, ओके, ये एक फिश है और ये दोनों क्या है, बर्ड्स है, ओके। तो वागुर नाम की फिश है, ये भी एंडेंजर्ड है, ओके। और हेलीकॉप्टर कैटफिश है, हेलीकॉप्टर कैटफिश भी यहाँ पर वल्नरेबल फिश की स्पेसीज है, ओके, तो इसको यहाँ पर ध्यान में रखना है। और एक बर्ड की स्पेसीज है जिसका नाम है रिवर टर्न, ये वल्नरेबल है, ओके, तो ये Ansupa lake में प्रेजेंट है। उसके बाद हम देखेंगे Bhitarkanika national park, okay, Bhitarkanika mangroves, thank you. तो भितरकनिका जो है इसको हमने यहाँ पर स्टडी करने के बजाय नेशनल पार्क्स में देखेंगे, ओके, क्योंकि यहाँ पर पहले से इसकी इन्फॉर्मेशन लिखी हुई है। तो भितरकनिका नेशनल पार्क के नज़दीक आपको गहिरमाथा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी दिखाई देगी, ये एक ramsar site भी है, ओके, ये नहीं भितरकनिका नेशनल पार्क, ओके। तो Bhitarkanika national park, Bhitarkanika Ramsar site के यहाँ पर आपको आठ varieties, eight varieties of kingfisher bird दिखाई देती है। सबसे पहले यहाँ की जो इंपॉर्टेंट रिवर्स है उनके नाम है Brahmani river, Baitarani river, Dharma river, Pathsala river, okay.
ये हमारे देश की सेकेंड लार्जेस्ट मैंग्रोव इकोसिस्टम है और हाईएस्ट मैंग्रोव मैंग्रोव फॉरेस्ट की हाईएस्ट बायोडाइवर्सिटी भी हमें यहाँ पर दिखाई देती है। ओके, Bhitarkanika Ramsar site में। ओके, तो इसको भी यहाँ पर ध्यान में रखना है। यहाँ पर हमें <clears throat> rare albino salt water crocodile देखी थी। ओके, तो ये जो रेयर सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल थी, अल्बिनो सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल, इसका नाम रखा गया था श्वेता। ओके, और ये तीसरी ऐसी क्रोकोडाइल मिली थी। इससे पहले भी दो क्रोकोडाइल्स मिली थी जिनके नाम रखे गए थे गोरी एंड माली। ओके, इनको यहाँ पर ध्यान में रखना है। उसके बाद यहाँ पर किंग कोबरा की हाईएस्ट कॉन्सेंट्रेशन दिखाई देती है भितरकनिका नेशनल पार्क में, भितरकनिका ramsar site में एक ही हो गया। ओके, और इसके ईस्टर्न साइड में ओके आपको यहाँ पर गहिर माता वाइल्ड लाइफ सेंचुरी दिखाई देगी। ओके, तो इसको यहाँ पर ध्यान में रखना है। अब गहिर माता वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है यहाँ पर ओलिव रिडले टर्टल्स के लिए भी यहाँ पर फेमस है, इसको भी यहाँ पर ध्यान में रखना है। ओके, इनकी मास नेस्टिंग साइट हमें यहाँ पर दिखाई देती है। ओके, और ऑलिव रिडले सी टर्टल जो है इन्हीं को यहाँ पर Pacific sea Pacific ridley sea turtles भी कहते हैं, राइट। अब यहाँ पर <clears throat> जो one of the largest population of salt water crocodile भी हमें यहाँ पर गहिर माता वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में दिखाई देती है। ओके, इस एरिया में फिशिंग क्या है, बैन है। थोड़ा सुन लीजिए क्योंकि एक्स्ट्रा तो हो गया नहीं। ओके, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी यहीं नज़दीक है तो कुछ प्रॉब्लम नहीं है, सो, हम यहाँ पर स्टडी कर सकते हैं। ओके, तो इस तरीके से ये बहिर का बहिर सॉरी Bhitarkanika national park, Bhitarkanika Ramsar site हमने यहाँ पर देख ली। अब इसके बाद यहाँ पर नीचे Chilka lake, ओके, तो Chilka lake को भी हम यहाँ पर नेशनल पार्क में ही देखेंगे। अब Chilka lake के नज़दीक यहाँ पर Nalbana, okay, Nalbana wild life sanctuary present है। ओके, ये जो नालबना वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है ये कोर एरिया है किसका, तो Chilka lake का। ओके, तो Chilka lake एक ramsar site है, इसको यहाँ पर ध्यान में रखना है। और Chilka lake के ही नज़दीक आपको जो टेम्पल दिखाई देगा उसका नाम क्या है, कालिंजय टेम्पल। ओके, कालिंजय टेम्पल कहाँ पर है, तो Chilka lake के यहाँ पर प्रेजेंट है, इसको यहाँ पर ध्यान में रखना है। और ये जो नालाबाना वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है ये एक आइसलैंड है। ओके, ये Chilka lake के अंदर हमें दिखाई देती है और ये लगभग मानसून में यहाँ पर डिसअपियर हो जाती है, इसको भी यहाँ पर ध्यान में रखना है। और Chilka lake Ramsar site जो है यहाँ पर ग्रेट फ्लेमिंगोज आते हैं। ओके, ये गुजरात एंड ईरान से आते हैं, इसको भी यहाँ पर ध्यान में रखिएगा। उसके बाद और एक माइग्रेंट स्पेसीज हमें यहाँ पर देखते हैं, उसका नाम है spoon billed tern. Okay, spoon billed tern, sorry spoon billed sand piper, I am very sorry slip of tongue के लिए। Okay, spoon billed sand piper यहाँ पर जो क्रिटिकली एंडेंजर्ड स्पेसीज है, ये भी एक माइग्रेंट स्पेसीज है। उसके बाद यहाँ पर Indian river tern, Indian river tern की यहाँ पर लार्जेस्ट नेस्टिंग कॉलोनी है साउथ ईस्ट एशिया की। ओके, तो largest nesting colony of Indian river tern कहाँ पर है, तो ये Chilka lake में प्रेजेंट है। तो ये आपको यहाँ पर इसके लिए तो ध्यान में रखना ही है। ओके, साउथ ईस्ट एशिया की लार्जेस्ट नेस्टिंग कॉलोनी है।
उसके बाद जो इंपॉर्टेंट ramsar site यहाँ पर प्रेजेंट है वो है तामपारा लेक। ओके, <clears throat> अब तामपारा लेक के इसमें सबसे इंपॉर्टेंट रिवर कौन सी है सबसे पहली, वो है ऋषिकुल्य रिवर। ओके, तो ऋषिकुल्य रिवर अब यहाँ पर तामपारा लेक में प्रेजेंट है। लेकिन ये लेक जब फॉर्म हुई थी, ये फॉर्म होने के पीछे रीज़न एक्चुअली एक वॉर थी। ओके, एक बैटल थी जो यहाँ पर East India Company and French जो कंपनी थी उनके बीच में जो 1766 के आसपास वॉर हुई थी। ओके, तो उसके वजह से यहाँ पर ये लेक फॉर्म हुई थी। ओके, उसमें जो भी एक्सप्लोजिव यूज हुए थे तो उसके वजह से यहाँ पर ये लेक फॉर्म हुई थी और उसी से अभी हम यहाँ पर ये ऋषिकुल्य रिवर यहाँ पर कनेक्टेड है। ओके, अब यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट स्पेसीज है उसमें आते हैं common carp. Okay, common carp जो है ये एक वल्नरेबल फिश की स्पेसीज है। ओके, कॉमन पोकार्ड ये एक वल्नरेबल बर्ड है, रिवर टर्न वल्नरेबल बर्ड है। ओके, तो इनको यहाँ पर ध्यान में रखना है तामपारा लेक। उसके बाद यहाँ पर सतकोशिया गॉर्ग, हमको पता है सतकोशिया गॉर्ग कौन फॉर्म करती है, तो यहाँ पर Mahanadi river फॉर्म करती है। ओके, ये यहाँ पर ईस्टर्न घाट में प्रेजेंट है। ओके, उसके बाद <coughs> सॉरी, यहाँ पर सतकोशिया गॉर्ग जो है ये मीटिंग पॉइंट है डेक्कन पेनिनसुला एंड ईस्टर्न घाट का। ओके, तो डेक्कन पेनिनसुला एंड ईस्टर्न घाट यहाँ पर सतकोशिया गॉर्ग में आके मिलते हैं। ओके, तो इसको यहाँ पर ध्यान में रखिएगा। और कुछ जानकारी अगर हम देखेंगे तो यहाँ पर सतकोशिया टाइगर रिजर्व जो है उसमें हम देखते हैं। ओके, तो ये सतकोशिया क्योंकि लोकेशन तो एक ही है ना, तो यहाँ पर हमें मॉइस्ट डिसीडियस फॉरेस्ट दिखाई देते हैं। अब फिलहाल के लिए तो यहाँ पर कोई टाइगर नहीं मिलता। ओके, उसके बाद यहाँ पर जैसे कि हमने देखा ट्रांजिशन जोन है ये, ओके, डेक्कन प्लेटू, छोटा नागपुर प्लेटू के इसमें। उसके बाद यहाँ पर रिवर जो महानदी जो है यहाँ पर गॉर्ग फॉर्म करती है। ओके, और यहाँ पर जो ईस्टर्न घाट को यहाँ पर 90 डिग्री में टर्न करती है, 90 डिग्री में ईस्टर्न घाट के इसमें टर्न करती है। तो इसको इस तरीके से आपको ध्यान में रखना है। ओके, रामसर साइट यहाँ पर जो स्पेसीज प्रेजेंट है उसमें आते हैं असान। ओके, ये प्लांट की स्पेसीज है। ओके, असान, असान, धौरा, सिमाल, इंडियन थॉर्नी बाम्बू, उसके बाद कलकत्ता बाम्बू, ये सब यहाँ पर सतकोशिया गॉर्ग में दिखाई देते हैं। अगर फाउनाज की बात हो जाए तो उसमें यहाँ पर red crowned roofed turtle, okay, tiger, Indian narrow headed soft shell turtle, okay, उसके बाद यहाँ पर ब्लैक बिली टर्न, ये सब यहाँ पर सतकोशिया गॉर्ग में प्रेजेंट है। तो इन सबको यहाँ पर ध्यान में रखिएगा। ओके, तो एक तरीके से हमने पूरी ramsar sites पढ़ ली, Ansupa lake को पढ़ लिया, Bhitarkanika, Chilka lake, Tampara lake, Satkosia, Hirakund reservoir. तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।